लिजे सुनिये मुंशी प्रियम चंद के लिखे कथा संग्र है मान सरुवर्दो की कहानी कुसुम मेरी यानि समीर गोस्वामी की आवाज में साल भर की बात है एक दिन शाम को हवा खाने जा रहा था कि महाशाय नवीन से मुलाकात हो गई मेरे पुराने दोस्त हैं बड़े बेतकल्फ और मन चले आगरे में मकान हैं अच्छे कवी हैं उनके कवी समाज में कई बार शरीक हो चुका हूँ ऐसा कवीता को उपासक मैंने नहीं देखा पेशा तो वकालत परड़ू बे रहते हैं काव चिंतन में आदमी जहीन है मुकदमा सामने आया और उसकी तहे तक पहुँच गए इसलिए कभी कभी मुकदमे मिल जाते हैं लेकिन कचहरी के बाहर अदालत या मुकदमे की चर्चा उनके लिए निशिद है अदालत की चार दीवारी के अंदर चार पांच घंटे वो वकील होते हैं चार दिवारी के बाहर निकलती ही कवी हैं, सिर से पाउं तक, जब देखी एक कवी मंडल जमा है, कवी चर्चा हो रही है, रचनाएं सुन रहे हैं, मस्त हो हो कर जूम रहे हैं और अपनी रचने सुनाती समय तो उन पर एक तलीनता सी छा जाती है, कंठ सर भी इतना मधूर है कि उनके पद बान की तरह सीधे कलीजी में उतर जाते हैं, अध्यात में मधूर की सुरिष्टी करना, निर्गुण में सगुण की बाहर दिखाना उनकी रचनाओं की विशेष्टा है, वो जब लखनव आते हैं, मुझे पहले सूचना दे दिया करत हैं, आज उन्हें अनायास लखनों में देखकर मुझे आश्यर हुआ, आप यहां कैसे, खुशल तो है, मुझे आने की सूचना तक न दे, बुले, भाई जाने एक जंजाल में फस गया हूँ, आपको सूचित करने का समय न था, फिर आपके घर को मैं अपना घर समझता इस तकलुफ की क्या जरूरत है कि आप मेरे लिए कोई विशेश प्रबंध करें, मैं एक जरूरी मुआमले में आपको कष्ट देने आया हूँ, इस वक्त की सेर को स्थगित कीजिए और चल कर मेरी विपत्ती कथा सुनिए, मैंने घबडा कर कहा, आपने तो मुझे चिंता म डाल दिया, आप और विपत्ती कथा, मेरे तो प्राण सुके जाते हैं, घर चलिए चित्त शांत हो तो सुनाओं, बाल बच्चे तो अच्छी तरह हैं, हाँ सब अच्छी तरह हैं, वैसी कोई बात नहीं, तो चलिए रेस्टरॉं में कुछ जलपान तो कर लीजे, नहीं भा अच्छी कथा सुनाने शुरू की, कुस्म के विवह में आप गए ही थे, उसके पहले भी आपने उसे देखा था, मेरा विचार है कि किसी सरल प्रकर्टी की यवक को आकर शित करने के लिए जिन कुड़ों की जरूरत है, वो सब उसमें मौजूद हैं, आपका क्या ख्याल है मैंने ततपड़ता से कहा, मैं आप से कहीं ज़्यादा कुस्म का परशन सकूँ, ऐसी लजज़ा, शील, सुगह, सलीकेदार और विनोधनी बालिका मैंने दूसरी नहीं देखी, माशे नवीन ने करून सवर में कहा, वही कुस्म आज अपने पती के निर्दे वेवहार के कार बिज़ार है, मैंने बहुत चाहा कि उसे बुला कर दोनों में सफाई करा दू, मगर ना आता है न मेरे पत्रों का उत्तर देता है, नजाने क्या गाठ पड़ गई है कि उसने इस बेदर्दी से आँके फिर दी, अब सुनता हूँ, उसका दूसरा विवा होने वाला है, कुस जिन्दगी की सारी अभिलाशा इमेटी जाती है, हमें इश्वर ने पुत्र ना दिया, पर हम अपनी कुसम को पाकर संतुष्ट थे और अपने भाग को धन्न मानते थे, उसे कितने लाड़ प्यार से पाला, कभी उसे फूल की छड़ी से भी न चुआ, उसके शिक्षा दीक लेक देखे हैं, मेरा ख्याल है बहुत कमदेवियां वैसे लेक लिख सकती हैं, समाज, धर्म, नीती, सभी विशयों में उसके विचार बड़े परिश्क्रत हैं, बहस करने में तो वो इतनी पटू है कि मुझे आश्चेर होता है, ग्रह प्रबंध में इतनी कुशल की मेरे गर का प्राया, सारे प्रबंध उसी के हाथ में था, किन्तु पती की दृष्टी में वो पाउं की धूल की बराबर भी नहीं, बार बार पूछता हूं, तूने उसे कुछ कह दिया है या क्या बात है, आखिर वो क्यों तुझ से इतना उदासीन है, इसके जवाब में रोकर यही कहती है, मुझसे तो उन्होंने कभी कोई बात चीत नहीं की, मेरा विचार है कि पहले ही दिन दोनों में कुछ मन मुटाव हो गया, वो कुसम के पास आया होगा और उससे कुछ पूछा होगा, उसने मारे शर्म के जवाब न दिया होगा, संभाव है, उससे दो चार बा नहीं कर सकता कि कुसम जैसी बालिका से कोई पुरुश उदासीन रह सकता है, लेकिन दुर्भाग को कोई क्या करे, दुखिया ने पती के नाम कई पत्र लिखे, पर उस निर्दाई नहीं एक का भी जवाब न दिया, सारी चिठ्थिया लोटा दी, मेरी समझ में नहीं आता क कि उस पाशान हिर्दय को कैसे पिगलाओ, मैं अब खुद तो उसे कुछ लिख नहीं सकता, आप ही कुसम की प्रान रक्षा करें, नहीं तो शीगरी उसके जीवन का अंत हो जाएगा और उसके साथ हम दोन प्रानी भी सिधार जाएंगे, उसकी व्यता अब नहीं देखी जा मैं आज ही मुरादाबाद जाओंगा और उस लॉन्डे की इस पूरी तरह खबर लूँगा कि वो भी याद करेगा, बचा को जबरदस्ती घसीट कर लाओंगा और कुसम की पैरों पर गिरा दूँगा, नवीन जी मेरे आत्मे विश्वास पर मुस्कुरा कर बोले, आप उस पर भाशी कि आप उहां से उसके भक्त हो कर लोटेंगे, वो नित्ता आपके सामने हाथ बांधे खड़ा रहेगा, आपकी सारी कठोरता शांत हो जाएगी, आपके लिए तो एक ही साधन है, आपकी कलम में जादू है, आपने कितने ही यूवकों को सनमार्ग पर लगाया है, हिर्दाए में सोई हुई मानवता को जगाना आपका कर्तब है, मैं चाहता हूँ, आप कुस्म की ओर से ऐसा करणा जना कैसा दिल हिला देने वाला पत्र लिखें कि वो लज्जित हो जाए, और उसकी प्रेम भावना सचेत हो उठे, मैं जीवन परियंत आपका आभारी रहू पड़े हैं, इस से आपको विश्वास हो गया है कि मैं चतुर सपीरी की भाती, जिस दिल को चाहूं नचा सकता हूँ, आपको ये मालूम नहीं कि सभी मनुश्य कवी नहीं होते और ना एक से भावुक, जिन गल्पों को पढ़कर आप रोए हैं, उन्हीं गल्पों को और मैं इस प्रस्ताव से सहमत हूँ, और यद्यपी, आपने मेरी करूनोत पादक शक्ती का अनुमान करने में अतियक्ती से काम लिया है, लेकिन मैं आपको निराश न करूँगा, मैं पत्र लिखूंगा और यथा शक्ती, उस यवक की निया बुद्धी को जगाने की चेश होंगे, उन पत्रों को देखने से मुझे ग्यात हो जाएगा कि किन पहलों पर लिखने की गुझाईश बाकी है, नवीन जी ने जेब से पत्रों का एक पुलिंदा निकाल कर मेरे सामने रख दिया और बोले, मैं जानता था, आप इन पत्रों को देखना चाहेंगे, इसलिए इन्हें साथ लेता आया, आप इन्हें शौक से पढ़ें, कुसम जैसी मेरी लड़की है, वैसी ही आपकी भी लड़की है, आप से क्या परदा, सुगंदित गुलाबी चिकने कागस पर बहुत ही संदर अक्ष्रों में लिखे उन पत्रों को मैंने पढ़ना शुरू किया, मे बार बार सोचती हूँ, मुझसे ऐसा क्या अपराद हुआ कि उसकी आप मुझे ये सजा दे रहे हैं, आप मुझे जिड़कें, घुड़कें, कोसें, इच्छा हो तो मेरे कान भी पकड़ें, मैं इन सभी सजाओं को सहर्श सहलूँगी, लेकिन ये निश्टुरता नहीं सही जाती हैं, मैं आपके घर एक सब्ता है रही, पर मात्मा जानता है कि मेरे दिल में क्या क्या आर्मान थे, मैंने कितनी बार चाहा कि आप से कुछ पूछ हूँ, आप से अपने अपरादों को शमा कराऊं, लेकिन आप मेरी परचाई से भी दूर भागते थे, मुझे कोई आपको याद होगा कि जब दो पहर को सारा घर सो जाता था, तो मैं आपके कमरे में जाती थी और घंटों सिर जुकाई खड़ी रहती थी, पर आपने कभी आँख उठा कर न देखा, उस वक्त मेरे मन की क्या दशा होती थी, इसका कदाचिता आप अनुमान न कर सकेंगे, मे उसे आपने कितनी निर्दैता से नश्ट कर दिया, मैं आपसे पूछती हूँ, क्या आपके उपर मेरा कोई अधिकार नहीं है, अदालत भी किसी अपराधी को दंड देती है, तो उस पर कोई न कोई अभियोग लगाती है, गवाईं लेती है, उनका बयान सुनती है, आपने पूर वक कहती हूँ, मुझे कुछ नहीं मालूम आप क्यों रुष्ट हो गए, संभाव है, आपने अपनी पतनी में जिन गुणों को देखने की काम ना की हो, वे मुझ में ना हो, बेशक मैं अंग्रेजी नहीं पढ़ी, अंग्रेजी समाज की रीत नीत से पर्चित नहीं, ना अंग्रेजी खेल ही खेलना जानती हूँ, और भी कितनी ही त्रुटिया मुझ में होंगी, मैं जानती हूँ कि मैं आपके योग ना थी, आपको मुझ से कही अधिक रूपवती, गुणवती, बुध्धिमती इस्त्री मिलनी चाहिए थी, लेकिन मेरे देवता, दंड जारे पर चलने को तैयार हूँ, आप मेरी दिल जोई करें फिर देखी, मैं अपनी त्रुटियों को कितनी जल्द पूरा कर लेती हूँ, आपका प्रेम का टाक्ष मेरे रूप को प्रदीप्त मेरी बुध्धी को तीवर और मेरे भाग को बलवान कर देगा, वो विभूती पाकर मेरी काया कल्प हो जाएगी, स्वामी, क्या आपने सोचा है, आप ये क्रोध किस पर कर रहे हैं, वो अबला जो आपके चरणों पर पड़ी हूई आप से शमादान मांग रही है, जो जन्म जन्मांतर के लिए आपकी चेरी है, क्या इस क्रोध को सेहन कर सकती है, मेरा पर लाकर आपको पश्यताब करने के सिवा और क्या हाथ आएगा, इस क्रोध हागनी की एक चिंगारी मुझे भस्म कर देने के लिए काफी है, अगर आपकी ये इच्छा है कि मैं मर जाओं, तो मैं मरने के लिए तैयार हूँ, केवला आपका इशारा चाहती हूँ, अगर मर पर एक गुण भी है, मुझे दावा है कि आपके जितनी सेवा मैं कर सकती हूँ, उतनी कोई दूसरी इस्त्री नहीं कर सकती है, आप विद्वान है, उदार है, मनोविज्यान के पंडित है, आपकी लोंडी आपके सामने खड़ी दया के भीक मांग रही है, क्या उसे दौर स सह थी कि कोई इस्त्री अपने पती की इतनी खुशामत करने पर मजबूर हो जाए, पुरुष अगर इस्त्री से उदासीन रह सकता है, तो इस्त्री उसे क्यों नहीं ठुकरा सकती, वो दुष्ट समझता है कि विवाह ने एक इस्त्री को उसका गुलाम बना दिया, वो उस पर उसी कठोरता से शासन कर सकता है, वो जानता है कि इस्त्री कुल मर्यादा के बंधनों में जकड़ी हुई है, उसे रो रो कर मर जाने के सिवा और कोई उपाए नहीं है, अगर उसे भै होता कि औरत भी उसकी इट का जवाब पत्थर से नहीं, इट से भी नहीं, केवल उनी कठोरता से देता, उसकी चाती पर मूंग दलता, संसार के हसने की जरा भी चिंता न करता, समाज अबलाओं पर इतना जल्म देख सकता है और चूं तक नहीं करता, उसके रोने या हसने की मुझे जरा भी परवाह न होती, अरे अभागे ये वक, तुझे खबर नहीं, त अभी के प्रेम की पूर्ती करनी पड़ती है, अगर पुरुश में ये सामर्थ नहीं है, तो इस तरी की शुदित आत्मा को कैसे संतुष्ट रख सकेगा, परणाम वही होगा, जो बहुधा होता है, अबला कुढ़ कुढ़ कर मर जाती है, यहीं वो समय है जिसकी समृती जी के सारे कश्टों को हस हस कर सह लेती है, यहीं वो समय है जब हिर्दाय में प्रेम का बसंत आता है और उसमें नई नई आशा कोपले निकलने लगती है, ऐसा कौन निर्दाई है जो इस रितु में भी उस व्रक्ष पर कुलहारी चलाएगा, यहीं वो समय है जब शिकारी किसी पक्षी को उसके बसेरे से लाकर पिंजरे में बंद कर देता है, क्या वो उसकी गर्दन पर छुरी चलाकर उसका मधुरगान सुनने की आशा रखता है, मैंने दूसरा पत्र पढ़ना शुरू किया, मेरे जीवन धन, दो सबता है जवाब की प्रतिक्षा करने के बाद, आज फिर वही उलाहना देने बैठी हूँ, जब मैंने वो पत्र लिखा था, तो मेरा मन गवाही दे रहा था कि उसका उत्तर जरूर आएगा, आशा के विरुद्ध आशा लगाए हुए थी, मेरा मन अब भी इसे स्विकार नहीं करता कि जान बूज कर उसका उत्तर नहीं दिया, कदाचित आपको अवकाश नहीं मिला, या ईश्वर न करे कहीं आपा स्वस्त तो नहीं हो गए, किस से पूछू, इस विचार से ही मेरा हिर्दय काप रहा है, मेरी ईश्वर से यही प्रार्टना है कि आप प्रसन और स्वस्त हो, पत्र मुझे ना लेके ना सही, रोकर करा जाओंगी, मर्यादा और परिपाटी के बंधनों से मेरा जी घबराता है, ऐसी दशा में भी यदि आप मुझे अपनी सेवा से बंचित रखते हैं, तो आप मुझे मेरा वो अधिकार चीन रहे हैं, जो मेरे जीवन की सबसे मूर लिवान वस्तु है, मैं आप से और और विपत्ती में भी प्रसन रहूंगे, मुझे आभुशनों की लालसा नहीं, महल में रहने की लालसा नहीं, सेर तमाशे की लालसा नहीं, धन बटोरने की लालसा नहीं, मेरे जीवन का उद्देश के वला आपकी सेवा करना है, यही उसका धेय है, मेरे लिए दुनिया में कोई देवता नहीं, कोई गुरू नहीं, कोई हाकिम नहीं, मिरे देवता आप है, मिरे राजा आप है, मुझे अपने चर्णों से नहाटाईए, मुझे ठुकराईए नहीं, मैं सेवा और प्रेम के फूल लिए, कर्तव और वरत की भेंट अंचल में सजाये, आपकी सेवा में आई हो, मुझे इस भेंट को, इन फूलों को अपने चर्णों पर रखने दीजिए, उपासक का काम तो पूजा करना है, देवता उसकी पूजा सुईकार करता है या नहीं, ये सोचना उसका धर्म नहीं, मेरे सिर्टाज, शायद आपको पता नहीं, आजकल मेरी क्या दशा ह यदि मालूम होता तो आप इस निश्टुरता का वेवार न करते, आप पुरुश हैं, आप के हिरता हैं, मैं दया है, सहान भूती है, उदारता है, मैं विश्वास नहीं कर सकती कि आप मुझ जैसी नाचीज पर करोध कर सकते हैं, मैं आपकी दया के योग हूँ, कितनी दु आप अगनी हैं, मैं त्रण हूँ, आप राजा हैं, मैं बिकारें हूँ, क्रोध तो बराबर वालों पर करना चाहिए, मैं भला आपके क्रोध का आगहात कैसे सह सकते हूँ, अगर आप समझते हैं, कि मैं आपकी सेवा की योग नहीं हूँ, तो मुझे अपने हाथों से ये आपकी इच्छा है, मुझे ऐई संतोश काफी है कि मेरी मृत्यू से आप निश्चिंत हो गए, मैं तो इतना ही जानती हूँ कि मैं आपकी हूँ और सदेव आपकी रहूंगी, इस जीवन में ही नहीं, बलकि अनंत तक, अभागनी, कुसुम। ये पत्र पढ़कर मुझे कुसुम पर भी जुझला हटाने लगी और उस लौंडे से तो ग्रणा हो गई, माना तुम इस्त्री हो, आजकल के पर्थानुसार पुरुष को तुम्हारी उपर हर तरह का अधिकार है, लेकिन नमरता की भी तो कोई सीमा होती है, तो उसे भी चाहि नहीं, तो इस्त्री भी पुरुष की महताज क्यों है? ईश्वर ने पुरुष को हाथ दिये है, तो क्या इस्त्री को उस से वंचित रखा है? पुरुष के पास बुद्धी है, तो क्या इस्त्री अभोध है? इसी नमरता ने तो मर्दों का मिजाज है आसमान पर पहुचा पुरुश रूठ गया तो इस्त्री के लिए मानुप्रले आ गया। मैं तो समझता हूं कुसम नहीं उसका अभागा पती ही दया के योग है जो कुसम जैसे इस्त्री की कद्र नहीं कर सकता। मुझे ऐसा संदे होने लगा कि इस लॉंडे ने कोई दूसरा रोख पाल रखा है। किसी शिकारी की रंगी इन जाल में फसा हुआ है। खेर मैंने तीसरा पत्र खोला। प्रियत अब मुझे मालूम हो गया है कि मेरी जिन्द की निरुदेश है। जिस फूल को देखने वाला चुनने वाला कोई नहीं वो खिले तो क्यों। क्या इसलिए कि मुर्जा कर जमीन पर गिर पड़े और पैरों से कुचल दिया जाए। मैं आपके घर में एक महिना रहकर दो बारा आई हूँ। ससुर जी ही ने मुझे बुलाया। ससुर जी ही ने मुझे बिदा कर दिया। इतने दिनों में आपने एक बार भी मुझे दर्शन न दिये। आप दिन में बीसों ही बार घर में आते थे। अपने भाई बेहनों से ह उन्हें विन्हें किया, कितनी बार बेशर्मी करके आपके कमरे में गई, लेकिन आपने कभी मुझे आँक उठा कर भी न देखा, मैं तो कल्पना ही नहीं कर सकती कि कोई प्राणी इतना दैहीन हो सकता, प्रेम के योग नहीं, विश्वास के योग नहीं, सिवा करने के भी यो योग नहीं, तो क्या दया के भी योग नहीं? मैंने उस दिन कितनी महनत और प्रेम से आपके लिए रसकुली बनाए थे? आपने उन्हें हाथ से छुआ भी नहीं. जब आप मुझसे अतनी विरक्त हैं, तो मेरी समझ में नहीं आता कि जी कर क्या करूं? ना जाने ये कौन सी आ मैंने मुश्किल से दस दिन आपके घर में भूजन किया होगा. मैं इतनी कमजोर हो गई हूं कि चलती हूं तो आँखों के सामने अंधीर अचा जाता है. आँखों में जैसे जोती ही नहीं रही. हिरदय में मानुरक्त का संचालन ही नहीं रहा. खेर, सताली जी, जितना जी जाए. इस अनीत का अंत भी एक दिन हो ही जाएगा. अब तो बृत्यो ही पर सारी आशाएं ठीकी हुई है. अब मुझे प्रतीत हो रहा है कि मेरे मरने की खबर पाकर आप उच लेंगे और हलकी सांस लेंगे. हापकी आँखों से आसु की एक बूंद भी न गिरेगी. पर य आपका दोश नहीं मेरा दुरू भाग गये. उस जन्म में मैंने कोई बहुत बड़ा पाप किया था. मैं चाहती हूँ मैं भी आपकी परवाह न करूँ. आप यही की भाती आपसे आख फेर लो, मुझ फेर लो, दिल फेर लो. लेकिन न जाने क्यो मुझ में वो शक्ती नही है. क्या लता वरक्ष की भाती खड़ी रह सकती है? वरक्ष के लिए किसी जहारे की जरूरत नहीं. लता वो शक्ती कहां से लाए? वो तो वरक्ष से लिपटने के लिए पैदा की गई है. उसे वरक्ष से अलग कर दो और वो सूख जाएगी. मैं आपसे पर्थक अपने अस् हार हूं जिसके प्रतेक फूल में आप धागे की भाती घुसे हैं. उस धागे के बगएर हार के फूल बिखर जाएंगे और धूल में मिल जाएंगे. मेरी एक सहेली है शन्नू. उसका इस साल पाणी गरहन हो गया है. उसका पती जब सस्राल आता है शन्नू के पाउं जमीन पर नहीं पड़ते हैं. दिन भर में अजाने कितने रूप बदलती हैं. मुख कमल खिल जाता है. उसे बिखेरती लुटाती चलती हैं. हम जैसे अब हाकों के लिए हैं. जब आकर मेरे गले से लिपट जाती हैं तो हर शवरुन मात की वर्षा से जैसे मैं लट पत हो जाती दौनों अनराक से मतवाले हो रहें. उनके पास धन नहीं है, जायदाद नहीं है. मगर अपनी दरिद्रता में ही मगन है. इसा खंड प्रेम का एक शाम. उसकी तुल्ना में संसार की कौन सी वस्तु रखी जा सकती है? मैं जानती हूं, ये रंग रेलियां और बेफिक्रियां बहुत दिन न रहेंगे. जीवन की जिनताएं और दुराशाएं उन्हें भी परास्त कर देंगे. लेकिन ये मधुरिस्मृतियां संचिद्धन की भादें. अंत तक उन्हें सहारा देती रहेंगे. प्रेम में भीगी हुई सोखी रोटियां, प्रेम में रगे हुई मोटे प्रेम के प्रकाश से आलो के छोटी सी कोट्री. अपनी इस विपन्नता में भी वो स्वाद, वो शोभा और वो विश्राम रखती है, जो शायद देवताओं को स्वर्ग में भी नसीब नहीं. जब शन्नु का पती अपने घर चला जाता है, तो वो दुखिया किस तरह लंभों में भी एक स्वाद है, एक रस है. उसके आंसु व्यगरता और विवलता के हैं, मेरे आंसु निराशा और दुख के. उसकी व्याकुलता में प्रतिक्षा और उल्लास है, मेरी व्याकुलता में दैन और परवश्टा. उसके उपालंभ में अधिकार और ममता है, मेरे उपालंब में भगनता और रुदन पत्र लंबा हुआ जाता है और दिल का बोज हलका नहीं होता भायां का कर्मी पड़ रही है दादा मुझे मसूरी ले जाने का विचार कर रही है मेरी दुरबलता से उन्हें टी बी का संदे हो रहा है वो नहीं जानते कि मेरे लिए मसूरी नहीं स्वर्ग भी काल कोटरी है अभागिन कुसम मेरे पत्थर के देवता कल मसूरी से लोट आई लोग कहते हैं बड़ा स्वास्त वर्धक और रमनी के स्थान है होगा मैं तो ये एक दिन भी कमरे से नहीं निकली भगने हिर्दयों के लिए संसार सुना है मैंने रात एक बड़े मजे का सपना देखा बतलाओ पर क्या फाइदा ना जाने क्यों मैं अब भी मौत से डर्टी हूँ आशा का कच्च अधा का मुझे अब भी जीवन से पांधे हुए है जीवन उद्ध्यान के दौर पर जाकर बिना सेर की ये लोटाना कितना हस्रतनाक है अंदर क्या सुष्मा है क्या आनंद है मेरे लिए वो दौर ही बंद है कितनी अभी लाशाओं से वेहार का आनंद उठाने चली थी कितनी तैयारियों से पर मेरे पहुचते ही दौर बंद हो गया है अच्छा बतलाओ मैं मर जाओंगी तो मेरी लाश पर आंसु की दो बूंदे गिराओगे जिसकी जिन्दगी भर की जिम्मेदारी ली थी जिसकी सदेव के लिए बहां पकड़ी थी क्या उसके साथ इतनी भी उदारता न करोगे मरने वालों के अपराद सभी शमा कर दिया करते हैं तुम भी शमा कर देना आकर मेरे शव को अपने हाथों से नहलाना अपने हाथ से सुहाक के सिंदूर लगाना अपने हाथ से सुहाक की चूड़िया पहनाना अपने हाथ से मेरे मुह में गंगा जल डालना दो चार पग कंधा दे देना बस मेरी आत्म संतुष्ट हो जाएगी और तुम्हें आशीरवाद देगी मैं वचन देती हूँ कि मालिक के दरबार में तुम्हारा यश्क आउँगी क्या ये भी महंगा सौदा है इतने से शिष्टा चार से तुम अपनी सारी जिम्मेदारियों से मुक्त हुए जाते है मुझे विश्वास होता कि तुम इतना शिष्टा चार करोगे तुम्हें कितने खुशी से मौत का स्वागत करती लेकिन मैं तुम्हारी साथ अन्याय ना करूँगी तुम कितने ही निश्टुर हो, इतने निर्दई नहीं हो सकते मैं जानती हूँ, तुम ये समाचार पाते ही आओगे और शायद एक शन के लिए मेरी शोक मृत्यू पर तुम्हारी आँखें रो पड़े कहीं मैं अपने जीवन में वो शुभव सर देख सकती अच्छा, क्या मैं एक प्रश्ण पूछ सकती हूँ, नाराज नहों ना, क्या मेरी जगए किसी और स्वभाग्वती ने ले ली अगर ऐसा है तो बढ़ाई, जरा उसका चित्र मेरे पास भेज़ देना, मैं उसकी पूझा करूँगी, उसके चरणों पर शीष नवाऊंगी कि तुम उसके साथ सुखी रहो, यदि मैं उस देवी की कुछ सेवा कर सकती, आप परोक्ष न सही, परोक्ष रूप से ही तुम्हारे कुछ काम आ सकती, अब मुझे केवल उसका शुभ नाम और स्थान बता दो, मैं सिर के बल दोड़ी हुई उसके पास जाऊंगी और कहूं कि देवी में तुम्हारी लॉंडी हो, इसलिए कि तुम मेरे स्वामी की प्रेमी का हो, मुझे अपने चरनों में शरन दो, मैं तुम्हारी लिए फूलों की सेज बिचाऊंगी, तुम्हारी मांग मोतियों से भरूंगी, तुम्हारी एडियों में महावर रचाऊंगी, ये म समझना कि मैं जलूंगी या कुढूंगी जलन तब होती है जब कोई मुझसे मेरी वस्तु छीन रहा हो जिस वस्तु को अपना समझने का मुझे कभी सो भाग ना हुआ उसके लिए मुझे जलन क्यों हो अभी बहुत कुछ लिखना था लेकिन डॉक्टर सहाब आ गए है बिचा मैं बहुत ही आवेश हीन आदमी हूँ भावकता मुझे छूबी नहीं गई अधिकांश कला विदों की भाती मैं भी शब्दों से अंदोलित नहीं होता क्या वस्तु दिल से निकलती है क्या वस्तु किवल मर्म को इस परश करने के लिए लिए लिखी गई है ये भेद बहु बालिका जिस पर माता पिता प्राण छिड़कते थे विवाह होते ही इतनी विपद ग्रस्त हो जाए विवाह क्या हुआ मानो उसकी चिता बनी या उसकी मौत का परवाना लिखा गया इसमें संदेह नहीं कि ऐसी वेवाहिक दुरगटना कम होती है लेकिन समाज में वर्तमान अंदशा में उनकी संभावना बनी रहती है जब तक इस्त्री पुरुष के अधिकार समान ना होंगे ऐसे आगात नित्त होते रहेंगे दुरबल को सताना कदाचित प्राणियों का सभाव है काटने वाले कुतों से लोग दूर भागते हैं सीधे कुते पर बाल वरंद विन चमाते हैं सुखमाई-दांपत्त की नीव अधिकार साम में ही पर रखी जा सकती है इस वैशम में प्रेम का निवास हो सकता है मुझे तो इसमें संदे है हम आज जिसे इस्त्री पुरुषों में प्रेम कहते हैं वो वही प्रेम है जो स्वामी को अपने पशु से होता है कि मालक का चाबुक पीट पर पड़ा। इसे प्रेम नहीं कहते। खेर मैंने पांचवा पत्र खुला। जैसा मुझे विश्वास था आपने मेरे पिछली पत्र का भी उत्तर ना दिया। इसका खुला हुआ अर्थ है कि आपने मुझे परित्याग करने का संकल्प कर लिया है। जैसी आपकी इच्छा। पुरुष के लिए इस्तरी पाउं की जूती है। इस्तरी के लिए तो पुरुष देवतुल है बलकि देवता से भी बढ़ करे। विवेक का उदय होती ही वो पती की कलपड़ा करने लगती है। मैंने भी वही किया। जिस समय में गुड़िया खेलती थी। उसी समय आपने गुड़े के रूप मेरे मनुदेश में प्रवेश किया। मैंने आपकी चड़नों को पकारा। मौला फूल और नेविद्दे से आपका सत्कार किया। कुछ किसी ना किसी रूप में मेरे जीवन में घुसे हुए थे। वे भावनाएं मेरे अंते इस तल की गहराईयों तक पहुँच गई है। मेरे अस्तित्व का एक एक अड़ू उन भावनाओं से गुथा हुआ है। उन्हें दिल से निकाल डालना सहज नहीं है। उसके साथ मेरे जीवन के परमानू भी बिखर जाएंगे। लेकिन आपकी यही इच्छा है तो यही सही। मैं आपकी सेवा में सब कुछ करने को तैयार थी। अभाव और विपन्नता का तो कहना ही किया। मैं तो अपने को मिटा देने को भी राजी थी। आपकी सेवा में मिट जाना ही मेरे जीवन का उद्देश यह था। मैंने लज्जा और संकोच का परित्याक किया। आत्म सम्मान को पैरों से कुछला। लेकिन आप मुझे सुईकार नहीं करना चाहती। मजबूर हूँ आपका कोई दोश नहीं। अवश्य मुझे से कोई ऐसी बात हो गई है जिसने आपको इतना कठोर बना दिया है। आप उसे जबान पर लाना भी उचितने ही समझते। मैं इसने श्ठुटा के सिवा और हर एक सजा जेलने को तैयार थी। आपके हाथ से जहर का प्याला लेकर पी जाने में मुझे विलंब न होता। किन्तु विधी की गती निराली है। मुझे पहले सत्त के सुईकार करने में बाधा थी। कि इस्त्री पुरुश की दासी है। मैं उसे पुरुश की सहचरी अर धांग नी समझती थी। पर अब मेरी आखे खुल गए। मैंने कई दिन हुए एक पुस्तक में पढ़ा था कि आदिकाल में इस्त्री पुरुश की उसी तरह संपत्ती थी। जैसा गाय बैल या खेती बारी। पुरुश को अधिकार था इस्त्री को बेचे गिरो रखे या मार डाले। विवाह की पर था उस समय के वल ये थी कि वर्पक्ष अपने सूर्सामंतों को लेकर सशस्त राता था। कन्या को उड़ा ले जाता था। कन्या के साथ कन्या के घर में रुपिया पैसा अनाज या पशू जो कुछ उसके हाथ लग जाता था। उसे भी उठा ले जाता था। वो इस्त्री को अपने घर में ले जाकर उसके पेरों में बेड़िया डालकर घर के अंदर बंद कर देता था। उसके आत्म सम्मान के भावों को मिटाने के लिए यो उपदेश दिया जाता था कि पुरुष ही उसका देवता है सोहाग इस्त्री की सबसे बड़ी विभूती है आज कई हजार वर्षों के बीतने पर पुरुष के उस मनो भावों में कोई परिवर्तन नहीं हुआ पुरानी सभी पर थाएं कुछ विक्रत या संस्क्रित रूप में मौजूद है आज मुझे मालूम हुआ कि उस लेखक निस्त्री समाज की दशा का कितना सुन्दन निरूपन किया था अब आप से मेरा सविनाय अन्रोध है और यही अन्तिम अन्रोध है कि आप मेरे पत्रों को लोटा दें आप के दिये हुए गेहने और कपड़े अब मेरे किसी काम के नहीं इन्हें अपने पास रखने का मुझे कोई अधिकार नहीं आप जिस समय चाहें वापस मंग वाले मैंने उन्हें एक पोटरी में बंद करके अलग रख दिया है उसकी सूची भी वहीं रखी हुई है मिला लीजेगा आज से आप मेरी जबान या कलम से कोई शिकायत न सुनेंगे इस ब्रह्म को भूल कर भी दिल में स्थान न दीजिएगा कि मैं आप से बेवफाई या विश्वास गात करूँगी मैं इसी घर में कुढ़ कुढ़ कर मर जाओंगी पर आपकी और से मेरा मन कभी मेला न होगा मैं जिस जलवाईू में पली हूँ उसका मूल तत्त है पती में श्रद्धा इर्शिया जलन भी उस भाउना को मेरे दिल से नहीं निकाल सकती मैं आपकी कुल मर यादा की रक्षी का हूँ उस अमानत में जीते जी खयानत न करूँगी अगर मेरे बस में होता तो मैं उसे भी वापस कर देती लेकिन यहां मैं भी मजबूर हूँ और आप भी मजबूर हैं मेरी इश्वर से यही विंती है कि आप जहां रहें कुशल से रहें जीवन में मुझे सबसे कटू अन्भव जो हुआ वो यही है कि नारी जीवन अधम है अपने लिए अपने माता पिता के लिए अपने पती के लिए उसकी कदर ना माता के घर में है ना पती के घर में मेरा घर शोकागार बना हुआ है अम्मा रो रही हैं दादा रो रही हैं कुटम्ब के लोग रो रही हैं मेरी एक जात से लोगों को कितनी मांसिक वेदना हो रही है कदाचित वे सोचते होंगे ये कन्या कुल में ना आती तो अच्छा होता मगर सारी दुनिया एक तरफ हो जाए आपके उपर विजे नहीं पा सकती आप मेरे प्रभू है आपका फैसला अटल है उसकी कहीं अपील नहीं कहीं फरियात नहीं खेर आज से ये कांड समाप्त हुआ अब मैं हूँ और मेरा दलित भगने हिर्दय हसरत यही है कि आपकी कुछ सेवा न कर सकी अभागनी कुसुम मालूम नहीं मैं कितनी देड़ तक मूख वेदना की दशा में बैठा रहा कि महाशय नवीन भूले आपने इन पत्रों को पढ़कर क्या निश्चे किया मैंने रोते हुए हिर्दय से कहा अगर इन पत्रों ने उस नर्पिशाज के दिल पर कोई असर न किया तो मेरा पत्र भला क्या असर करेगा इस से अधिक करना और वेदना मेरी शक्ति के बाहर है ऐसा कौन सा धार्मिक भाव है जिसे इन पत्रों में इस पर्ष न किया गया हो दया, लज्जा, तरसकार, न्याय मेरे विचार में तो कुसम ने कोई पहलू नहीं छोड़ा मेरे लिए अभी अही अंतिम उपाय है कि उस शेतान के सिर पर सवार हो जाऊं और उस से मुह दर मुह बात करके इस समस्या की तह तक पहुँचने की चेश्टा करूँ अगर उसने मुझे कोई संतोश्परद उत्तर न दिया तो मैं उसका और अपना खोन एक कर दूँगा या तो मुझी को फासी होगी या वही काले पानी जाएगा कुसम ने जिस धैर और साहस से काम लिया है वो सराइनी है आप उसे सांत्वना दीजी मैं आज रात की गाड़ी से मुरादाबाद जाऊंगा और परसों तक जैसी कुछ परिस्थिती होगी उसकी आपको सूच न दूँगा मुझे तो ये कोई चरित्रहीन और बुद्धीहीन ये वक मालूम होता है मैं उस बहक में जाने क्या क्या बगता रहा इसके बाद हम दोनों भोजन करके स्टेशन चले वे आगरे गए मैंने मुरादाबाद का रास्ता लिया उनके प्राण अभी सुखे जाते थे कि क्रोध के आवेश मैं कोई पागल पर न कर बैठू मेरे बहुत समझाने पर उनका चित्त शान्त हुआ मैं प्रातहकाल मुरादाबाद पहुचा और जाच शुरू कर दी इस यवक के चरित्र के विशे में मुझे जो संदेह था वो गलत निकला महले में कॉलेज में उसके इश्ट मित्रों में सब ही उसके प्रशन सकते अंधिरा और गहरा होता हुआ जान पड़ा संदेह समय में उसके घर जा पहुचा जिस निश्कपट भाव से वो दोड़ कर मेरे पैरों पर जुका वो मैं नहीं भूल सकता ऐसा वाक्चतुर ऐसा सुशील और विनीत यवक मैंने नहीं देखा बाहर और भीतर में इतना आकाश पाताल का अंतर मैंने कभी न देखा था मैंने कुशल शेम और शिष्टा चार के दो चार वाक्चियों के बाद पूछा तुम से मिलकर चित्त प्रसन हुआ लेकिन आखिर कुसम ने क्या अपराद किया है जिसका तुम उसे इतना कठोर दंडे दे रहे हो उसने तुम्हारे पास कई पत्र लिखे तुमने एक का भी उत्तर न दिया उस दो तीन बार यहां भी आई पर तुम उससे बोली तक नहीं क्या उस निर्दोश बालिका के साथ तुम्हारा यह अन्याय नहीं है यह वक्त ने लजजित भाव से कहा बहुत अच्छा होता कि आपने इस प्रश्न कुना उठाया होता उसका जवाब देना मेरे लिए बहुत मुश्किल है मैंने तो इसे आप लोगों के अनुमान पर छोड़ दिया था लेकिन इस गलत फहमी को दूर करने के लिए मुझे विवश्क हो कर कहना पड़ेगा यह कहते कहते वो चुप हो गया बिजली की बत्ती पर भाती भाती की कीट पतंगे जमा हो गए कई जिंग और उचल उचल कर मुह पर आ जाते थे और जैसे मनुश्य पर अपनी विजए का परिचा देकर उड़ जाते थे एक बड़ा सा अक फोड़ भी मेज पर बैठा था और शायद जस्त मारने के लिए अपनी देह तॉल रहा था यह वक्त ने एक पंखा लाकर मेज पर रख दिया जिसने विजए कीट पतंगों को दिखा दिया कि मनुश इतना निर्बल नहीं है जितना वी समझ रहे थे एक शण में मैदान साफ हो गया और हमारी बातों में दखल देने वाला कोई न रहा यह वक्त में सकुचाते हुए कहा संभवे आप मुझे अत्यंत लो भी कमीना और स्वार्थी समझे लेकिन यह थार्थी यह है कि इस विवाह से मेरी वो अभिलाशना पूरी हुई जो मुझे प्राणों से भी प्रिये थी मैं विवाह पर रजामंद ना था अपने पैरों में बेड़िया न डालना चाहता था किन्तु जब महाशे नवीन बहुत पीछी पड़ गए और उनकी बातों से मुझे यह आशा हुई कि वो सब प्रकार से मेरी सहायता करने को तैयार है तब मैं राजी हो गया पर विवाह होने के बाद उन्होंने मेरी बात भी न पूछी मुझे एक पत्र भी न लिखा कि कब तक वो मुझे विलायत भीजने का प्रबंद कर सकेंगे हलाकि मैंने अपनी इच्छा उन पर पहले ही परकट कर दी थी पर उन्होंने मुझे निराश करना ही उचित समझा उनकी इस अकरपा ने मेरे सारे मनसुबे धूल में मिला दिये मेरे लिए अब इसके सिवा और क्या रह किया है कि एलेल भी पास कर लूँ और कचहरी में जूती फटफटाता फिरू मैंने पूछा तो आखिर तुम नवीन जी से क्या चाहते हो लेन देन में तो उन्होंने शिकायत का कोई अफसर नहीं दिया तुम्हें विलायत भेजने का खर्च तो शायद उनके काबू से बाहर हो यह वक्त ने सिर जुका कर कहा तो यह उन्हें पहले ही मुझसे कह देना चाहिए था फिर मैं विवाही क्यों करता उन्होंने चाहे कितना ही खर्च कर डाला हूँ पर इससे मेरा क्या उपकार हुआ दौनों तरफ से दस बारह हजार रुपे खाक में मिल गए और उनके साथ मेरी अभिलाशा है खाक में मिल गई पिताजी पर तो कई हजार कर्यन हो गया है वो अब मुझे इंग्लेंड नहीं भेज सकते क्या पूज नवीन जी चाहते तो मुझे इंग्लेंड न भेज देते उनके लिए दस पांच हजार की कोई हकीकत नहीं मैं सन नाटे में आ गया मेरे मुझे अनायास निकल गया छी वाहरी दुनिया और वाहरे हिंदु समाच तेरे हां ऐसे ऐसे स्वार्थ के दास पड़े हुए हैं जो एक अबला का जीवन संकट में डाल कर उसके पिता पर ऐसे अत्याचार पूर्ण दबाव डाल कर उचा पत प्राप्त करना चाहते हैं विद्यार्जन के लिए विदेश जाना बुरा नहीं इश्वर सामर्थ दे तो शौक सिजाओ किन्तु पत्नी का परितियाग करके ससुर पर इसका भार रखना निरलज्जता की पराकाश था है तारीफ की बात तो तब थी कि तुम अपने पूरशार्थ से जाते इस तरह किसी की गर्दन पर सवार होकर अपना आदम सम्मान बेच कर गए तो क्या गए इस पामर की दृष्टी में कुसम का कोई मूली ही नहीं वो किवल उसकी स्वार्थ सिद्धी का साधन मात रहे ऐसे नीच प्रक्रती के आदमी से कुछ तरक करना वेर्थ था परिस्थिती ने हमारी चुटिया उसके हाथ में रखी थी और हमें उसके चरणों पर सिर जुकाने के सिवा और कोई उपाए न था दूसरी गाड़ी से मैं आगरे जा पहुँचा और नवीन जी से ये वरतांत कहा उन बिचारे को क्या मालूम था कि हाँ सारी जिम्मेदारी उन्हीं के से डाल दी गई है यद्यपी इस मंदी ने उनकी वकालत भी थंडी कर रखी है और वो दस पांच हजार का खर्च सुगमता से नहीं उठा सकते लेकिन इस ये वक्त ने उनसे इसका संकेत भी किया होता तो वो अवश्य कोई न कोई उपाय करते कुसम के सिवा दूसरा उनका कौन बैठा हुआ है उन बेचारे को तो इस बात का ग्यान ही न था अतेव मैंने योहीं उनसे समाचार कहा तो वो बोल उठे छी इस जरा सी बात को इस भले आदमी ने इतना तूल दे दिया आप आज ही लिख दें कि वो जिस वक्त जहां पढ़ने के लिए जाना चाहे शौक से जा सकता है मैं उसका सारा भार सुईकार करता हूँ साल भर तक निर्दई ने कुसम को रुला रुला कर मार डाला घर में इसकी चर्चा हुई कुसम ने भी मां से सुना मालुम हुआ एक हजार का चेक उसके पती की नाम भेजा जा रहा है पर इस तरह है जैसे किसी संकट का मूचन करने के लिए नुश्ठान किया जा रहा हो कुसम ने भरिकुटी से कूड कर कहा अमा दादा से कह दो कहीं रुपए भेजने की जरूरत नहीं माता ने विसमित हो कर बालिका की ओर देखा कैसे रुपए अच्छा वो क्यों इसमें क्या हर्ज है रड़के का मन है तो विलायच जाकर पढ़े हम क्यों रोकने लगे ये भी उसी का है वो भी उसी का है हमें कौन च्छाती पर लाद कर ले जाना है नहीं आप दादा से कह दीजी एक पाई न भीजें आखिर इसमें क्या बुराई है इसलिए कि ये उसी तरह की डाका जनी है जैसी बदमाश लोग किया करते हैं किसी आदमी को पकड़ कर ले गए और उसके घरवालों से उसके मुक्तिधन के तोर पर अच्छी रखम एठ ले माता ने तरसकार की आँखों से देखा कैसी बाते करती हूँ बेटी इतने दिनों के बात तो जाके देवता सीधे हुए है और तुम उन्हें फिर चढ़ाए देती हूँ कुसम ने जला कर कहा ऐसे देवता कर उठे रहना ही अच्छा जो आदमी इतना स्वार थी इतना दम भी इतना नीच है उसके साथ मेरा निर्वाह न होगा मैं कहे देती हूँ वहां रुपए गए तो मैं जहर खा लूँगी इसे दिल लगी ना समझना मैं ऐसे आदमी का मुह भी नहीं देखना चाहती दादा से कह देना और अगर तुम्हें डर लगता हो तो मैं खुद कह दू मैंने सतंद्र रहने का निश्चे कर लिया है माने देखा लड़की का मुख मंडला रक्त हो उठा है मानो इस प्रश्ण पर वो ना कुछ कहना चाहती है ना सुनना दूसरे दिन नवीन जी ने ये हाल मुझसे कहा तो मैं एक आत्म विस्मृत की दश्ण में दोड़ा हुआ गया और कुसम को गले लगा लिया में नारियों में ऐसा ही आत्म अभी मान देखना चाहता हूँ कुसम ने वो कर दिखाया जो मेरे मन में था और जिसे प्रकट करने का साहस मुझ में न था साल भर हो गया है कुसम ने पती के पास एक पत्र भी नहीं लिखा और ना उसका जिक्र ही करती है नवीन जी ने कई बार जमाई को मना लाने की चप्रकट की पर कुसुम उसका नाम भी सुनना नहीं चाहती उसमें स्वाव लंबन की ऐसी द्रढ़ता आ गई है कि आश्चर होता है उसके मुख पर निराशा और वेदना के पीले पन और तेज हींता की जगह है स्वाभी मान और सतंतरता की लाली और तेजस्विता भासित हो गई है अभी आप सुन रहे थे मुण्शी प्रेम चंद के लिखे कथा संग रहे मान सरुवर्दो की कहानी कुसुम मेरी यानि समीर गोस्वामी की आवाज में